नमस्कार दोस्तों, आप सभी का स्वागत है एक बार फिर से आपके ही अपने YouTube channel Mr360 Gupta पे। आज की वीडियो में दोस्तों आपके लिए जो मैच कवर करने वाले हैं वो मैच है दोस्तों यहाँ पे पुर्तगाल टी टेन लीग का आज के दिन का पहला मैच जो यहाँ पे खेला जाएगा team M A L versus team G O R के बीच में। तो इस वीडियो के अंदर दोस्तों मैं आप सभी को इस मैच की कंप्लीट एनालिसिस करके दूंगा और आप सभी भाइयों को बताऊंगा कि इस मुकाबले में कौन से प्लेयर्स इंपॉर्टेंट रहेंगे स्मॉल लीग के लिए और कौन से प्लेयर्स इंपॉर्टेंट रहेंगे ग्रैंड लीग के लिए। किन प्लेयर्स को आप लोग अपनी टीम में एज अ कैप्टन और किन प्लेयर्स को आप लोग अपनी टीम में as a vice captain pick करके चल सकते हो, तो ये सारी जानकारी आपको जो है वो वीडियो के अंदर मिलेगी। तो बस आपको वीडियो को कंप्लीट वॉच करना है, पूरा देखना है अगर आप लोग इस मुकाबले में विन करना चाहते हैं। बाकी जो भी मेरी फाइनल अपडेट होगी आफ्टर लाइनअप या टॉस के बाद, या दोस्तों जो मेरी हंड्रेड परसेंट विनिंग टीम होगी वो सीधा आपको हमारे टेलीग्राम चैनल पे मिल जाएगी। और आपको हमारे टेलीग्राम चैनल का लिंक डिस्क्रिप्शन और कमेंट दोनों जगहों पे सबसे पहले नंबर पे मिल जाएगा। तो किसी भी जगह से जाके आप सीधा हमारे चैनल के साथ जुड़ सकते हैं और मेरी दी गई टीम का प्रॉफिट उठा सकते हैं। तो ये काम दोस्तों ज़रूर कर लेना क्योंकि ये आपके लिए इंपॉर्टेंट है और आपके लिए बिल्कुल फ्री। तो चलिए दोस्तों अब चलते हैं सबसे पहले स्कोर कार्ड की ओर, जहां पर मैं आपको दोनों ही टीम्स के लास्ट मैच के परफॉर्मेंस के बारे में बता देता हूं। तो बात की जाए इस मैच के वेन्यू की, तो ये मैच खेला जाएगा स्तादियो म्युनिसिपल दे कोर्वो ग्राउंड पे और इस मैच की टाइमिंग साढ़े नौ बजे रहेगी शाम के या रात के समय आप कह सकते हो। तो देखा जाए पॉइंट्स टेबल पे तो देखोगे कि आप मालू की टीम चार मैच खेली जिसमें से तीन जीती है, एक हारी है। वहीं पे गोरखा की टीम ने भी चार मैच खेले जिसमें से ये दो जीते हैं, दो हारे हैं। तो देखा जाए दोनों ही टीम्स अच्छी हैं, स्ट्रॉन्ग है, लेकिन मालो ने एक मैच जो है वो एक्स्ट्रा विन किया है गोरखा से, तो इस कारण से मालो को थोड़ा सा यहाँ पर एडवांटेज रहेगा विन करने का। तो मैं कह सकता हूँ सिक्सटी परसेंट चांसेस रहेंगे मालो के विन करने के और फोर्टी परसेंट चांसेस रहेंगे यहाँ पे गोरखा के विन करने के। तो एक बार दोनों ही टीम्स के लास्ट मैच के स्कोर कार्ड को भी चेकआउट कर लेते हैं। तो यहाँ पर मालो अपना लास्ट मैच हारी है नौ विकेट से। इस मैच में इनकी टीम बल्लेबाजी करती है और दस ओवर के अंदर सत्तासी ही रन बना पाती है और सात विकेट इनके गिर जाते हैं। और जब बारी आती है इनकी इस टारगेट को चेस करने की, तो ये सिर्फ आठ ओवर के अंदर अट्ठासी ही मतलब डिफेंड करने की, तो इस टारगेट को ये डिफेंड नहीं कर पाते और अपोनेंट का सिर्फ ये एक ही विकेट निकाल पाते हैं। तो देखा जाए बैटिंग और बॉलिंग दोनों ही ज़्यादा इनकी ख़राब रही। तो इनकी ओर से इकरम और ओपन करने आते हैं अदनान, दोनों ओपनर्स यहाँ पे कुछ खास कर नहीं पाते हैं। इकरम दोस्तों तेरह गेंदों पे उन्नीस और अदनान दोस्तों दो गेंदों पे चार रन बनाते हैं। वन डाउन दोस्तों यहाँ पे नजम शहजाद आते हैं जो किस टीम के कैप्टन है, ये यहाँ पे आके अठारह गेंदों पे सत्ताईस रन बनाते हैं। सैयद दोस्तों यहाँ पे नौ गेंदों पे नौ रन बनाते हैं। अमनदीप सिंह दोस्तों यहाँ पे आठ गेंदों का सामना करके पंद्रह रन बनाते हैं। आसिम सरवर दो गेंदों का सामना करते हैं, खाता नहीं खोल पाते हैं। सैयद अली दोस्तों एक गेंद खेलते हैं, ये भी खाता नहीं खोल पाते हैं। जेस पोबर्ट जो कि इनके कीपर हैं, ये यहाँ पे पाँच गेंदों पे दो और अदनान गोंदाल दोस्तों दो गेंदों पे चार रन बनाते हैं। तो इनकी ओर से आपके लिए जो इंपॉर्टेंट बैट्समैन रहेंगे वो दोस्तों यहाँ पे आमिर इकरम रहेंगे, अदनान रहेंगे, शहजाद यहाँ से इंपॉर्टेंट रहेंगे, मसम। तो ये बैटिंग से ये चार इनके इंपॉर्टेंट बैट्समैन रहेंगे। बाकी अमनदीप और आसिम सरवर भी काफ़ी अच्छे प्लेयर हैं, लेकिन ये बैटिंग यहाँ पे काफ़ी ही ज़्यादा नीचे कर रहे हैं। गेंदबाजी की बात की जाए तो अपोनेंट का ए विकेट इन्होंने निकाला और देखा जाए तो टोटल इन्होंने अपने छः गेंदबाजों का इस्तेमाल किया। उनके छः गेंदबाजों में सैयद ने प्रॉपर दो ओवर की बॉलिंग करके विकेट निकाला, आसिफ ने भी दो ओवर की अच्छी गेंदबाजी की पर विकेट लेस रहे। इसके अलावा सैयद अली मेहंदी भी महंगे साबित रहे, नज़म शहजाद ने अच्छा स्पेल किया, बाकी नकी ने अच्छा स्पेल किया और अमनदीप ने भी अच्छा स्पेल किया। तो देखा जाए छः बॉलिंग ऑप्शन है इनके पास। अब बात कर लेंगे यहाँ पे दोस्तों इनके ओपोनेंट टीम की। तो यहाँ पे दोस्तों जो गोरखा की टीम है वो अपना पिछला मुकाबला मालो के ही अगेंस्ट खेल कर आई है और इस मैच में मालो ने गोरखा को तेईस रनों से हरा दिया था। तो गोरखा पूरा कोशिश करेगी कि इस मैच में वो मालो को हराएं। तो इस मैच में होता क्या है, ये सबसे पहले गेंदबाजी करते हैं और मालो को नब्बे रनों पे रोकते हैं और उनके नौ विकेट गिरा देते हैं। लेकिन जब खुद इस टारगेट को ये चेस करने आते हैं तो ये सिर्फ सड़सठ ही रन बना पाते हैं और नौ विकेट इनके भी गिर जाते हैं। तो इनकी ओर से सुमन घिमिरे और मयंक दर्जी ओपन करने आते हैं। सुमन घिमिरे छः गेंदों का सामना करते हैं और सात ही रन बना पाते हैं और मयंक दर्जी भी एक गेंद खेलते हैं और खाता अपना नहीं खोल पाते हैं। वन डाउन राहुल कुमार आते हैं जो कि दो गेंदों पे बिना खाता खोले रहते हैं। नाजरुल रतुल दोस्तों दस गेंदों पे एक रन बनाते हैं। वालिद इमरान दोस्तों पाँच गेंदों पे एक। रोशन सिंह जो कि इनके कीपर हैं ये यहाँ पे दस गेंदों पे आठ रन बनाते हैं। अहमद उल्ला दोस्तों तेरह गेंदों पे चौबीस। अमनदीप दोस्तों छः गेंदों का सामना करके एक रन बनाते हैं। हरदीप दोस्तों छः गेंदों पे नौ। मधुकर थापा इनके जो कैप्टन है ये यहाँ पे एक गेंद पे एक और मंजीत सिंह भी यहाँ पर एक गेंद पे एक रन बनाकर रहते हैं। तो इनकी ओर से आपके लिए जो इंपॉर्टेंट बैट्समैन रहेंगे वो दोस्तों यहाँ पे सुमन घिमिरे रहेंगे, मयंक दर्जी यहाँ से इंपॉर्टेंट रहेंगे, राहुल कुमार को आप प्रेफर कर लेना। बाकी यहाँ से मुझे और कोई बैट्समैन इनकी ओर से इतना इंपॉर्टेंट नज़र नहीं आ रहा। ये तीन टॉप ऑर्डर बैट्समैन इंपॉर्टेंट है। गेंदबाजी की बात की जाए तो नौ विकेट अपोनेंट के निकाले, जहाँ पे सुमन घिमिरे के दो ओवर के अंदर दो विकेट मिले, हरदीप सिंह ने विकेट निकाला, अमनदीप को दो ओवर की स्पेल में तीन विकेट मिले, मंजीत सिंह को एक विकेट मिला। इसके अलावा मधुकर थापा और राहुल कुमार ने एक एक ओवर की बॉलिंग की पर दोनों ही विकेटलेस रहे। तो इनके जो मेन बॉलर होंगे वो ये चारों होंगे क्योंकि ये आपको प्रॉपर दो दो ओवर की स्पेल करके देंगे। इसके अलावा एक और चीज़ आप यहाँ पे नोटिस करना कि सुमन घिमिरे ओपन कर रहे हैं, साथ में बॉलिंग करा रहे हैं, राहुल कुमार भी पार्ट टाइम बॉलिंग कर सकते हैं, बाकी अमनदीप जो हैं वो काफ़ी ज़्यादा नीचे बल्लेबाजी करते हैं। तो उम्मीद करेंगे दोस्तों आपको ये वीडियो अभी तक काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट और इन्फॉर्मेटिव लगा होगा। तो वीडियो को लाइक नहीं किया आपने तो लाइक कर देना, चैनल पे पहली बार आए हो तो सब्सक्राइब कर लेना, बेल आइकन ज़रूर वाल पे प्रेस कर लेना ताकि आप सभी को आने वाले वीडियोस की नोटिफिकेशन सबसे पहले मिल सके और ये आपके लिए इंपॉर्टेंट है और आपके लिए बिल्कुल फ्री, तो ज़रूर दोस्तों ये काम कर लेना। बाकी जो भी मेरी फाइनल अपडेट होगी आफ्टर लाइन या टॉस के बाद, या दोस्तों जो मेरी हंड्रेड परसेंट विनिंग टीम होगी वो सीधा आपको हमारे टेलीग्राम चैनल पे मिल जाएगी। अभी के समय तेरह हज़ार से ज़्यादा लोग ऑलरेडी ज्वाइन हो चुके हैं और रोज़ाना यहाँ पर वो दी गई मेरी फ्री टीम का प्रॉफिट उठा रहे हैं। और आप लोग भी अगर हमारे चैनल से ज्वाइन होना चाहो तो आपको हमारे चैनल का लिंक डिस्क्रिप्शन कमेंट दोनों जगहों पे सबसे पहले नंबर पे मिल जाएगा। तो किसी भी जगह से जाके आप सीधा हमारे चैनल के साथ जुड़ सकते हो और मेरी दी गई टीम का प्रॉफिट उठा सकते हैं। तो ये काम दोस्तों ज़रूर कर लेना क्योंकि ये आपके लिए इंपॉर्टेंट है और आपके लिए बिल्कुल फ्री। तो चलिए दोस्तों अब चलते हैं सीधा ऐप की ओर, जहां पर आपको कमाल का टीम कॉम्बिनेशन क्रिएट करके दिखा देते हैं।
तो विकेट कीपिंग सेक्शन से दोस्तों चार विकेट कीपर हैं, तो जो हमारी मस्ट इंपॉर्टेंट पिक रहेगी वो सुमन घिमीरे की ही रहेगी, क्योंकि आर सिंह भी इतने इंपॉर्टेंट रही और जेएस पोबट तो काफ़ी ज़्यादा नीचे बल्लेबाजी करते हैं। तो एकमात्र विकेट कीपर यहाँ से जो इंपॉर्टेंट रहेंगे वो सुमन घिमीरे हैं, क्योंकि ये बैटिंग के साथ साथ बॉलिंग भी यहाँ पे करा रहे हैं, तो आपको वहाँ से भी पॉइंट देंगे, तो इस कारण से मैं इनको पिक करूँगा। बैटिंग से देखिए यहाँ पर ए सिंह आपको बैटिंग बॉलिंग करके दे सकते हैं, लेकिन इनका कन्फर्म नहीं है कि इनको कितने ओवर की बैट बॉलिंग मिलेगी। बाकी ये गुमान इंपॉर्टेंट रहेंगे, इकरम इंपॉर्टेंट रहेंगे, इसके अलावा यहाँ से एम सिंह इंपॉर्टेंट रहेंगे। तो बैटिंग से मैंने यहाँ पे जो तीन इंपॉर्टेंट मैन बैट्समैन है इनको सेलेक्ट कर लिया है। इसके अलावा यहाँ से और कोई बैट्समैन इतना इंपॉर्टेंट नहीं है जिसको आप पिक करके चल सकते हो। तो अभी के लिए मैं यहाँ पर इन तीनों ही मेन बैट्समैन को पिक करूँगा। ऑलराउंडर सेक्शन की बात की जाए तो यहाँ पर हम अदनान को पिक करेंगे, जो कि शानदार प्लेयर हैं, बैटिंग बॉलिंग करते हैं। नजम सज्जाद बैटिंग बॉलिंग करते हैं। इसके अलावा यहाँ पर आप देखोगे नीचे से गोंदाल को प्रेफर कर सकते हो, जिनका परफॉर्मेंस इतना अच्छा तो नहीं रहा है, दो ही मैचेस बंदे ने खेले हैं, एक मैच में इसने एक ओवर की बॉलिंग की, विकेट निकाला, तो ये हमारा ट्रंप कार्ड आज की मैच का रहेगा। सिलेक्शन देखा जाए तो मात्र छः परसेंट लोगों ने इनको पिक करके रखा है, लेकिन इंपॉर्टेंट प्लेयर हो सकता है। तो इस कारण से ऑलराउंडर सेक्शन से जो मैं यहाँ पे तीन मैन इंपॉर्टेंट ऑलराउंडर्स पिक करूँगा वो यही तीनों रहेंगे। बॉलिंग से मधुकर थापा को पिक करेंगे, एस अली मेहंदी को पिक करेंगे, सैयद मैसम को पिक करेंगे। इसके अलावा यहाँ पर आप एस अली नकी और यहाँ पे आसिम सरवर में किसी एक को ले सकते हो। तो एस अली नकी ने थोड़ा सा अच्छा परफॉर्म किया है किसके मुकाबले, आसिम सरवर के मुकाबले, तो उस कारण से मैं आसिम सरवर की जगह पर एस अली नकी के साथ जाऊँगा। तो मेरी टीम जो है वो यहाँ पे रेडी हो गई है। तो मैंने यहाँ पे दोस्तों टीम क्रिएट करने से पहले ही आपको बता दिया था, मतलब वीडियो स्टार्ट होने से पहले ही, कि मालो की टीम एक स्ट्रॉन्ग टीम रहेगी, क्योंकि इनकी टीम ने चार मुकाबलों में तीन मुकाबले जीते हैं और सिर्फ एक मुकाबला हारा है। और दूसरा सबसे बड़ा रीज़न ये है कि मालो की टीम गोरखा को लास्ट मैच में भी हरा कर आई थी। तो इस कारण से मैंने सात प्लेयर यहाँ पे मालो के पिक करके रखे हैं और चार प्लेयर ही मैंने यहाँ पे दोस्तों गोरखा के पिक करके रखे हैं। कॉम्बिनेशन की अगर मैं बात करूँ तो मैंने यहाँ पे one keeper, three batsman, three allrounder, four bowler का कॉम्बिनेशन तैयार किया है। बात की जाए अगर यहाँ पर मैं कैप्टन और वाइस कैप्टन किसको बनाऊंगा, तो मेरी कैप्टनसी जो है वो यहाँ पर ए गुमान को जा सकती है, एस घिमीरे को जा सकती है, या फिर इन एन शहजाद को जा सकती है। यही तीनों ऑप्शन है आपके लिए। तो एन शहजाद को मैं कैप्टन और वाइस कैप्टन एस घिमीरे को बनाऊंगा, बाकी आप इसको अपोजिट भी कर सकते हो, लेकिन एन शहजाद की टीम स्ट्रांग है तो इस कारण से एन शहजाद मेरे captain, vice captain S Ghimire रहेंगे। बाकी आपके सामने एक गुमान की पिक है, देख सकते हो दो मैचेस बंदे ने खेले और दोनों मैचेस में शानदार गेंदबाजी रही है, तो आप इनको भी बना सकते हो। लेकिन मैं अभी के लिए इसी टीम के साथ जाऊंगा। तो मेरी टीम रेडी हो गई है, इसको सेव करते हो और एक बार आप लोग हमारी इस टीम का प्रीव्यू ले लीजिए। तो दोस्तों यहाँ पर मैं सेम टीम के साथ स्मॉल लीग ज्वाइन करूँगा और सेम टीम के साथ दोस्तों मैं ग्रैंड लीग ज्वाइन करूँगा। तो एक बार आप लोग हमारी इस टीम का प्रीव्यू ले लो, जहाँ पर भी आप इन्वेस्ट करें वहाँ पर जाकर आप लोग हमारी इस टीम का यूज़ कर सकते हैं। बाकी इस टीम से अगर कोई भी प्ले नहीं प्ले करता है आफ्टर लाइन या टॉस के बाद, या दोस्तों जो हमारी हंड्रेड परसेंट विनिंग टीम होगी वो सीधा आपको हमारे टेलीग्राम चैनल पे मिल जाएगी। तेरह हज़ार से ज़्यादा लोग ऑलरेडी ज्वाइन हो चुके हैं और रोज़ाना यहाँ पर वो दी गई मेरी फ्री टीम का प्रॉफिट उठा रहे हैं। और आप लोग भी अगर हमारे चैनल से ज्वाइन होना चाहते हो तो आपको हमारे चैनल का लिंक डिस्क्रिप्शन, कमेंट दोनों जगह पे सबसे पहले नंबर पे मिल जाएगा। तो किसी भी जगह से जाके आप सीधा हमारे चैनल के साथ जुड़ सकते हो और मेरी दी गई टीम का प्रॉफिट उठा सकते हो। तो ये काम दोस्तों ज़रूर कर लेना क्योंकि ये आपके लिए इंपॉर्टेंट है और आपके लिए बिल्कुल फ्री। बाकी अगर आपको वीडियो इंपॉर्टेंट लगे तो वीडियो को लाइक कर देना, चैनल पे पहली बार आए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर लेना, बेल आइकन ज़रूर ऑल पे प्रेस कर लेना ताकि आप सभी को आने वाले वीडियोस की नोटिफिकेशन सबसे पहले मिल सके। तो मिलेंगे दोस्तों आप सभी लोगों से जल्दी एक नेक्स्ट वीडियो में एक और नए मैच को कवर करते हुए। तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।